Hello dear friends, आप सबका स्वागत है कॉर्मेंट सरकारी वेकैंसी के YouTube जैनर पे जी हाँ friends, आपके लिए इसमें आती है daily नई आपके कॉर्मेंट जॉप की नोटिफिकेशन और आने जाले वाने की नई चानकारिया जी हाँ friends, जैसा कि अभी हम सब जानते हैं कि आपके BCCL, BCCL मीनसे आपका भारत कोकिंग कोल लिमिटेड जी हाँ friends, इसने चबरासी की वेकैंसी निकाल रगी friends, आपके काफी सारे questions आ रहे थे, मेरी users के subscribers के, कि sir इसमें question paper किस तरह के से आता है तो friends, हम इसकी पूरी vacancies के बारे में जानें कि क्या उसके important है, कौन से question papers, कहां से आते हैं, किस तरह इसका pattern set होता है, किस तरह इसकी marking होगी friends, थोड़ा सा हम इसको एक नजर से देख लेते हैं जैसा कि friends, आप जानते हैं कि 8 भी पास के उपर, P.O.N. और Supervise की जो grade की जब vacancy निकली हुई है friends, total vacancy 56 है, last date आपकी 28 December रहने वाली है तो friends, इसको जल से जल भर दीजिए, इसका notification आपको जरूर आपको मिल कया होगा नहीं तब हमारी पुरानी वाली कोई भी YouTube burial दे सकते हैं तो friends, आप देखेंगे इसकी जो vacancy 17 तारिक को release हुई थी और यह बिल्कुल 56 post के साथ हुई थी तो friends, यह की जो vacancy चल रही है वो आप देखेंगे 31 December से चाल ले हुई थी और 8 December तक चलने वाली है friends, यह इसकी official website है इसका हमने पूरा वीडियो बता रहा है कि आपको किस तरह form बढ़ना है और किस तरह offline आपको उसको submit करना होगा friends, पूरा A to Z वीडियो अगर आपको नहीं मिलता तो आप हमाई suggestions से लिंक में देख सकते हैं आपको महाँ पे link मिल जाएंगे अब बात करते हैं कि friends, इसका जो selection किस तरह होने वाला है friends, जो इसका जो exam का जो selection है वो आपका बिल्कुल एक aptitude test पे होगा जो friends, माना जा रहा है आपका objective type के questions होंगे पर friends, इन्होंने last में ये भी लिख दिया कि आपकी writing skill को इसके अंदर देखा जाएगा और वो आपका 50 number का paper होने वाला है तो friends, इसने तोनों चीज़ लिए तोड़ा confuse कर दिया है जिस तरह ही आपको aptitude test बोलता है और साथ में आपको writing skills भी बोलता है तो friends, aptitude test में आपके objective type questions आते हैं राइटिंग में मैं इस आपके आप descriptive questions चलेंगे descriptive का question मतलब है आपको उसके अंदर अपना लिखने का एक better आपको लिखना पड़ेगा जैसा कि मैं आपको आगे बदिसकस करने वाला हूँ तो friends, इसको पास करने के लिए जो भी general candidates हैं जो अपने general candidates में आते हैं या other state candidates हैं जो आपके whatever आपके जारखंट से belong नहीं करते हैं तो उनको 50 में से 20 number लाने जरूरी होंगे उसी तर friends, STST के candidates होंगे उनको 50 में से 17 number लाने होंगे और ये friends, आपका पूरा 60 minute इंट्रव्यू, whatever जो भी process होगा, वो करना चाहेगा friends, काफी अच्छी job है, vacancy permanent है तो उसके थोड़े से हम चीज़ देख लेते हैं तो friends, सबसे बहले बात आती हैं कि जो P.O.N. के हमने एक question paper आपके old question paper डूणडे है जिसका होगा आपका चपरासी के old paper practice जो होगी, क्यों है, हम इसको क्यों आपके लिए लेके आएं क्योंकि friends, जो परिक्षा का pattern है इसको बाद जाने में मदद मिलेगी क्योंकि friends, हम जानते हैं कि 8 path के बाद जो candidate से थे, उनको कोई pattern तरीका पता नहीं होता exam के questions किस तरह क्या हैंगा तो friends, आपको जो भी पीडियाफ का सेशन चालू कर रहे हैं इसमें आपको काफी मदद मिलने वाली है परिक्षा के जो स्तर, आपको स्तर समझ में आगा कि किस level का paper आता है किसमें क्या-क्या questions पूछे जा सकते हैं पूरे syllabus का revision में आपको मदद करेगा आपको कुछ books पढ़नी होगी जिसका आपको मैं के बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसे questions होते हैं जो बार-बार repeat होते हैं आपको पचास में सी only 20 marks ही लाने चनल वालों को और स्टी वालों को 17 अरे friends, तीन नंबर कहीं तो हो रहा है तो friends हम कुछ इस तरह तयारी करें अपने strategy बनाए कि हम 217 marks हम आराम से लेके आजाएं तो friends इसका exam clear होने में आपको बहुत अधिक ब्रदी मिलती है उसी तरह friends अभी जो भी कुछ है परिक्षा जिसे 2012 में लगी थी हम उसी भीहाब पर आपके लिए कुछ इक questions लेके आए तो friends आप देख सकते हैं जैसे कि 36 गड़ के अंदर जो pure exam होई थे 2000 में 100 अंका पूछा गया था पर friends अपने पास ये 50 नंबर काने वाला जैसे समानने कान हो गया 36 गड़ हो गया गणित हो गया English हो गया Hindi हो गया तो friends जहां तक माना जाएगा इस से पर आपका बाहर नहीं आएगा आपका इसी के अंदर से पूछा जाएगा जिससे समानने ग्यान हो गया तो friends समानने ग्यान के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है और friends इसमें 100 questions थे तो उसके 50 questions सी आपके पास आएंगे तो friends मैं ऐसे सारे एक वीडियो आपके पास लेके आऊँगा तो आज सबसे पहले मैं शुरू करने जा रहा हूँ आपका 36 गड़ का समानने ग्यान अगर friends इसमें आपका अच्छा response मिलता है अगर आप मुझे अच्छा response करते हो तो friends में इसके पर और वीडियो बनाऊगा सारे questions का बर friends इन सारे questions का PDF आपको इसके description से लिक में मिल जाएगा तो friends आज जो हमारा topic है उसको मैं जुरू करने वाला हूँ आप 36 गड़ राच्चे का समाने ग्यान friends आपको मैं बता दूँ जो BCCL है वो 36 गड़ के अंदर है और जाता कि यह अपने देखना चाता है local candidates देखना चाता है पर हम जानते हैं इसके other states के candidates भी इसके अंदर apply कर सकते हैं पर इसमें वह होना चीज़ की कुछ conditions है वो हमने सारी बता रखी तो friends इस वीडियो के अंदर मेंसे कोई description में इसके conditions नहीं पूछेगा जिसको भी होगा वो हमें अपने इस वीडियो में पुराने link के descriptions लगा दूँगा जो वीडियो के link description में लगा दूँगा आपको वहाँ जाके देखना है आपको सारी knowledge वहाँ से मिल जाएगी तो friends अब शुरू करते हैं जैसे सबसे पहला question दूसरे friends सबसे पहला question इसका है देवरानी जेठानी मंदिर कहा स्तापित है जिससे हैं सिरपूर में, राजिम में, ताला में, मलहार में तो friend इसका उत्तार होगा ताल में, ताला में दूसरे पर तकतपूर नगर किस नगत नदी के तरपरस्तित है शिवनात अगर मानती और मनियारी तो friend इसका answer होगा मनियारी तो friend next answer है खुंका घाट किस नदी पर है मनियारी, हद्साव, खारून और मानती तो friend's का answer है खारून next, रायपूर का STD code का है friend, ये STD code से मतलब आ गया तो आपको आप जिसेगर वहां के रहने वाले होगा आपको समझ में आ जाएगा इसका STD code है 0771 ये friends इसका STD code है next है मीनी माता परियोजना किस नदी पर है तो friends आपका answer होना चीए option में से मानती, हचसादो, अरपा, शिवना तो friends काँ पर आगा आपका हचसादो हचसादो विसालपूर लोगसबा छेतर में कितने सांसद है आप समझ में आया विसालपूर लोगसबा छेतर के सांसदे से विसालपूर एक काफी बड़ा एक लोगसबा छेतर है उसके उन्होंने पुझा सांसत कौन है तो उसका अगा पुन्नुलाल महान, अमरलाल अगरवाल, दिलिप सिंग और धरमला तो friends ये उस टाइम का ये है आपका सन 2012 का तो उस समय कौन थे, उसके दिलिप सिंग जुदेव थे तो friends जो हमारा ये वीडियो देख रखें अगर आप भी लासपूर से हैं, अगर चारखंड से हैं या अदर स्टेट्स तो friend मुझे आप इसका आंसर डिस्क्रिप्शन में लिख के देना ये आपका आपकी के कॉशन है नेक्स्ट, चतिस गड़ के वरतमान विदान सबा अद्यक्ष कोन है ये friend जो इसके आंसर है, सन 2012 क्या कोडिंग है उसका नाम है धरमलाल कॉशिक तो friend ये आपके सन 2012 में थे, आज चल रहा है 2022 तो इसका भी आप आंसर डिस्क्रिप्शन में दोगे तर्टिस गड़ के वरतमान विदान सबा के अद्यक्ष कोन है नेक्स्ट, छेरे को महल किस जेल में स्थेत है जी हाँ friend जो आपका छेरे को महल है, किस जिले में स्थेत है तो इसका अंसर होगा आपका राइपूर, बिलासपूर, कबीरधाम या राइगर तो friend इसका अंसर होगा आपका कबीरधाम जी हाँ friend जी बिल्कुल स्टेशनर या आंसे ले, रूड इसको रूड कोस्टन कहते हैं friends तो इसका अंसर क्या होगा कबीरधाम नेक्स्ट, 36 राज्चे में कुल कितने विदान सभाज छेत्रे, फ्रेंड्स ही काफी important question ही, हर बाद छोटे मुटे पे exam में पूछा जाता है, इसका options दे रखे 85, 71, 90, 90, तो आपका सही उत्तर है 90, जी हां फ्रेंड्स इसका भी अमेर को आप answer बिल्कुल check करके बताएंगे, क् की फ्रेंड्स जी सन 2012 की according मैंने questions ली है, ताकि जो आपको उस पे और भी इसमें correction करने का और आपको type का में पता चल जाए, next, निमें लिखित में से जिला में से मुख्याले रेल मार्क नहीं गुजरता है, जी हां फ्रेंड्स जिसके जो क्या है जिला मुख्याले में से रेल मार्क नहीं गुजरता या नहीं जुड़ा, यहां पे सी कोई रेल मार्क नहीं जाती है, जिसका नाम है राजंदवा गाउं, जाजगिर चापा, उसका धमतरी, और यह कहागा मुंगेली, तो उसका answer होगा D, मुंगेली, मुंगेली के अंदर अभी कोई भी रेल लाइन्स नहीं है, नेक्स्ट, चतिस राजे की स्थापना कब हुई थी, तो फ्रेंड्स ही तो बहुत ही इंपोर्टेंट है, छोटे वोट एक्जा में हर बार पुछा जाता है, एक नौवंबर 2000 को हुई थी, जी हां फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल याद रखना है, आपको साथ पत आने थे, आपको इसकी बिल्कुल याद होनी चीह है, जिसमें साब का चतिस गड़ बना था, एक नौवंबर 2000 को, नेक्स्ट, चतिस गड़ की किस जेल में माखनलाल चकुरेदी ने अपनी परदिंत कवीता पुष्प की अभिलाशा लिखी थी, तो फ्रेंड्स, इसका नाम हैं विसालपुर, तुशली फ्रेंड, विसालपुर काफी फेमस है, हर चीज में मदशवत्नत्या खेनानियों से हर चीज में आता है, तो इसलेटी आपको और भी दिखेंगे पनाके, नेक्स, चतिस गड़ का राजे-पक्षी कुन सा है, तो friends बहुत इंपोर्टेंट, अच question दे रखें 16, 18, 20 और या इसमें से कोई भी नहीं है आपको जो भी मेरे users देख रखें आपको मेरे इसका answer बताना है कि कुल कितने जिले हैं आप इसको मुझे इसका answer comment section में लिख के देंगे कुटम सर की कुफा का है बत्सर में, सरगुचा में, काकेर में, कोरिया में या फिर आपका हद्सों में तो friend इसका उत्तर होगा ए बस्तर में जी हैं friend बस्तर में आपके कुटम सर की कुफाई है बादल खोल उद्यांति दमोल पिंगला क्या है यहाँ friend यह काफी question पहई है, बादल खोल उद्यांति दमोल पिंगला क्या है तो friend इसका answer क्या है ये एक अभ्यारन है नेक चतिस गड की उर्जा राजदानी कोन सी है बिलाई, कोरिया, रायपूर, कोरबा तो friends का अंसर है कोरबा को क्या कह जाता है उर्जा की राजदानी कहा जाता है चतिस गड की अगला का शिव नारायन शिवरी नारायन किन दो नदियों का संगम है शिवनाथ हद्सो, मंध हद्सदो महानदी शिवनाद, महानदी हद्सदी तो उसका friend कुत्तर है, सी, सी है महानदी शिवनाद friends आपके नदी के रिकारड कोर्शन जहां से भी कोई मंदिर या संगम होता है वो काफी इंपोर्टेंट होते हैं तो friends आप 36 गड़ से लेटिर ये कोशन चुरूर देखके जाना 36 गड़ की जीवन टेका किसे का जाता है ये friends आप लोगों के लिए कोशन है मुझे बताएंगे 36 गड़ की जीवन टेका किस नदी को का जाता है तो friends इसका answer मुझे comment section में देंगे अगर friends आप कोई section कैसा लगा है इसमें अगर आपको कोई भी इसमें ऐसे चीज़ लगती हो कि जो हमने miss की है आपको नहीं समझ में आती तो मुझे आप बताना friends इसके बाद हम start करेंगे आपका mathematics का फिर आपका होगा आपका English फिर होगा आपका इसमें Hindi ऐसे करके मैं आपका पूरे इसके paper की आपको पूरे एक sample papers provide करा दूँगा ताकि exam में इसको काफी help मिलेगी और इसके अदर आप बचास में से 20 question आप आराम से कर पाएंगे तो friends इसके मैं अपना आपका रेस्वंस अच्छा मिलता है तो friends ऐसे मैं अगली काफी सारे questions और लेकिया होगा जो आपको pure paper को cracker name काफी इसमें आपको help मिलेगी तो friends आशा करता हूँ आपको video काफी पसंद आया होगा काफी इसको जानकानी मिली होगी तो friends please आप बने रही हमारे YouTube चैनल के साथ इससे आपको काफी जानकारी और भी मिलते रहेगी तो friends आपको इजात्त दीजिए मिलते हैं अगली बार फिर नहीं जानकारी नहीं अब्लेट के साथ तब तक इस टेक केर भाई जाहिन जाह बारत